तो अभी हम इस लैब के ऊपर जा रहे हैं। विंडोज़ सर्वर 2016, 2019 या 2022 जो भी अवेलेबल है हमारे पास इस रीजन में, जिसमें हम उसको एक्टिवेट करेंगे, इंस्टेंस को लॉन्च करेंगे। तो सबसे पहले आपको resource group बनाना पड़ता है, फिर आप वीएम उसमें लॉन्च करते हो, उस पर सर्वर वगैरह जो भी डाटा सेंटर उसका एडिशन है वो आपने डिप्लॉय करना है। अगर एडिशनल रिक्वायर्ड है डिस्क तो वो भी दे सकते हो, अदरवाइज जो उसकी जो आप सेलेक्ट करोगे उस लिस्ट में से ऑप्शन, उसके मुताबिक वो डिप्लॉयमेंट होगी डिस्क की। फिर उसके ऊपर हम उसको इंस्टॉल करेंगे वेब सर्वर का रोल। जो वीएम लॉन्च करेंगे ना उस पर वेब सर्वर का रोल, ये मैंने यहाँ से इंशाल्लाह ऑनवर्ड नया आप जो सीखोगे। बाकी ये रिमेनिंग जो इसके प्रीवियस फोर स्टेप्स हैं कल भी किए थे, आज मैं जल्दी से करूंगा इसको लॉन्च। और फिर इंशाल्लाह लोकली अवेलेबिलिटी वेबसाइट की azure कैसे देता है, इसकी आप किस तरह नेम वाइज इससे कॉल करते हो, और आपको वो मैं इंशाल्लाह आपको कहूँगा कि आप अपने तई अपने मशीन्स के ऊपर भी डिवाइसेस के ऊपर इसको करके देखो। फिर आप पब्लिक डोमेन में किस तरह अवेलेबल करोगे, और ये वैसे तो इसकी पोर्ट जो है 80 और 443 HTTP की पोर्ट होती है 80 और HTTPS की पोर्ट होती है सिक्योर चैनल जो आपकी सिक्योर वेबसाइट्स होती हैं विद प्रॉपर एल्गोरिदम और डिजिटल सर्टिफिकेट, तो HTTPS। तो इसमें दो पोर्ट्स को ओपन करना पड़ता है अगर आप अपनी वेबसाइट की एक्सेस देना चाह रहे हो अपने सर्वर के ऊपर, जो कि मैं अभी लॉन्च करूंगा और उसे वेब सर्वर बनाऊंगा, वहां तक रीच देने के लिए पब्लिक डोमेन में आपकी उसके दो पोर्ट्स को कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। वो अभी आपको बताता हूँ। और वो कॉन्फ़िगर करने के लिए और उसको सारा जो एक्शन होता है वो NSG पे होता है। NSG stands for network security group. और जब ये सारी लैब डन हो जाएगी, सब चीज़ें दिखा दूंगा। फाइनली ये हमने करना है, अदरवाइज आपको बिल जो मैंने कल आपको उसका प्राइस कैलकुलेटर भी दिखा दिया था, फिर बिल की मैंने आपको वहाँ पे किस तरह चेक करते हैं आप हर मंथ का जो होता है उसमें बिल फर्स्ट टेन डेज में आपका वो आपको पे करना होता है। और उसकी जो डिटेल अगर आपने जानना चाह रहे हो कि कौन सी कौन सी आपने कैटेगरी में कौन कौन सी सर्विसेज कौन किया है, तो कितनी सर्विस ने आपके उसमें कितना बिल में उसकी अमाउंट जनरेट हुई है, वो सारी चीज़ें दिखती हैं। वो मैंने कल भी दिखाया था।
और
ये हमने डैशबोर्ड ट्रेनिंग्स का डैशबोर्ड बनाया हुआ है, तो जब जब हमें यहाँ पे रखनी होगी, और अगर आप इसको चेंज करना चाहो तो एडिट करके यहाँ से आप चेंज कर लीजिएगा। ये कल मैंने Virtual Machine का ये बना तो दिया था, तो फ़िलहाल मुझे अभी नहीं चाहिए तो डिलीट कर देते हैं। बाकी ये टाइमिंग मैंने रखी हुई है पाकिस्तान की और यूएई की, ठीक है जी। बाकी ये भी एक है नीचे पड़ी हुई ऑप्शंस, तो इसको भी आप बड़े अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हो, और अगर आपको नहीं चाहिए डिलीट कर दो।
लें जनाब, फिर सेव कर लिया करो इसको। नहीं जी, अब जल्दी से ना हम अपनी लैब की तरफ चलते हैं। लें जनाब, अब सबसे पहले तो हमें सर्विसेज ऑन कर लेते हैं और सबसे पहले हम लोग ग्लोबल आपके पास मौजूद है सर्च, जी प्लस स्लैश यहाँ से कर लो। resource group पहले बना लेते हैं, resource group का नाम क्रिएट कर लेते हैं और ये लैब है हमारी वेब सर्वर डेमो आरजी, और जिस रीजन में आपने यूएसई ले लेते हैं। और नेक्स्ट अगर आपने टैग टैग लगाने हैं, टैग दे दो इसमें, environment testing created by name, tags और भी इसमें पॉपुलेट कर सकते हो। और ये देखिएगा टैग्स के बारे में अब मजीद मैं हर दिन कोई नई चीज़ हम एक्सप्लोर करेंगे। Apply tags to your Azure resources to logically organize them by categories. A tag consist of key name, first आपका की नेम होता है, ठीक है, एंड द सेकंड आपका कॉलम इसमें वैल्यू होती है। ये देख रहे हो ऊपर यहाँ ये नेम है और इसके बारे में आपको बता दिया गया tag name are case sensitive होते हैं and are limited to 512 character. ये इंफॉर्मेशन आपको दे रहा है, ठीक है। इसमें वैल्यू आपकी यहाँ पे ये भी केस सेंसिटिव होती है और ये भी 256 कैरेक्टर तक आप दे सकते हो। Tag names are case sensitive and tag values are case sensitive. और इसके बारे में अगर आप मजीद लर्न करना चाह रहे हो ना तो हर दिन मैं कोई नई चीज़ आपके सामने रख दिया करूंगा, ठीक है, ताकि हम डे बाय डे कोई नई चीज़ सीखें इसमें से। तो टैग्स के हवाले से मजीद लर्न मोर। अगर आप इसके बारे में आपको समझ नहीं आ रही, आप मुझसे क्वेश्चन नहीं कर रहे कि सर ये टैग्स की थोड़ी समझ नहीं आ रही है, क्यों टैग क्यों लगाते हैं। ये देखो, ये असल में होता क्या है। Tags are the metadata element that you apply to your Azure resources. They are key uh, value pair होते हैं that help to identify, ये असल बात है, resources based on setting that are relevant to your organization. If you want to track the deployment environment of your resources, ठीक है, तो ये आपने एनवायरनमेंट बता दो, प्रोडक्शन एनवायरनमेंट प्रोडक्शन है, ये एनवायरनमेंट टेस्टिंग है, इस तरह आप ये टैग यूसेज एंड रिकमेंडेशन आपके लिए यहाँ पे अगर आप मजीद एक्सप्लोर करना चाहो तो ये यहाँ से। और ये असल में करता क्या है, tag support all cost occurring services, ठीक है जी। और ये आपको एक अच्छी ऑप्शन है जिससे आपको पता लग जाता है। और ये आमतौर पे ये इसकी आप टैग्स की प्लेसमेंट हम कर दी जाती है। और रिक्वायर्ड एक्सेस फर्दर ये सारी इसकी मजीद डिटेल है, इनहेरिट टैग, ये पॉलिसीज़ क्या होती हैं, और टैग्स का बिलिंग के साथ एक बहुत अच्छा एक रिलेशन होता है। You can use tags to group your billing data if you are running multiple VMs. अब ये देखो समझने वाली बात, if you are running multiple VMs for different organizations, for example use a tag to group usage by cost center. You can also use tags to categorize cost by runtime environment, such as billing usage for VMs running in the production environment. तो ये एक अच्छी ऑप्शन है, अगर आप टैग्स को यूज करते हो तो ये आपको ये भी बता रहा है एक और काम की चीज कि ईच रिसोर्स या resource group and subscription can have a maximum of 50 tag name value pair. और मैं अभी दो दिए ना, ये 50 तक आप दे सकते हो, ठीक है जी। ये जी इसके बारे में अगर मज़ीद आप इंटरेस्टेड हो तो ये मैंने आपको डॉक्यूमेंट का ये पार्ट ओपन कर दिया है, तो यहाँ से आप इसके एक्सप्लोर कर सकते हो। नहीं जनाब, तो यहाँ पे आपने जी एनवायरनमेंट बता दिया, ये सारा कुछ बता दिया। बताने के बाद इसको हम नेक्स्ट करते हैं और नेक्स्ट यहाँ पे जी जो जो आपने अभी तक सेटिंग्स की हैं वैलिडेट कर रहा है, एवरीथिंग इज ओके। तो आप यहाँ पे कम अज़ कम आपने resource group तो क्रिएट कर दिया। तो इसका मतलब है resource group पहले भी बना सकते हो, जैसे मैंने बना दिया। और ये आपको नोटिफिकेशन आते हैं, ये बेल जो आपको आइकन दिख रहा है ये आपको डैशबोर्ड के ऊपर भी पिन कर सकते हो, जो कि अभी आपका एक्टिवेट आपने किया हुआ है ट्रेनिंग वाला, करना है आप कर लो, यहाँ से आप पिन कर दो। रिसोर्स पे जाते हैं, ये लें जनाब। तो ये मैंने आज की जो लैब है उससे रेलेवेंट ही resource group का नाम मैंने वेब सर्वर डेमो आरजी रख दिया। यहाँ पे अब सबसे पहले हम करते हैं क्रिएट। अच्छा, क्रिएट पे जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको मार्केट प्लेस के नाम से ऑप्शन अवेलेबल हो जाती है। अब आपको ये मार्केट प्लेस क्या चीज़ है? मार्केट प्लेस आपके पास एक थर्ड पार्टी, अगर microsoft azure की सर्विसेज सिर्फ आपने देखनी है तो आप यहाँ पे कह सकते हो azure सर्विसेज ओनली, यहाँ पे आप क्लिक कर दो। Function app, web app, web app आप यहाँ से भी लॉन्च कर सकते हो, वेब ऐप यहाँ से भी लॉन्च कर सकते हो, फंक्शन ऐप यहाँ से भी आप लॉन्च कर सकते हो, ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रेलेवेंट resource group, ये apps, SQL database server की वॉलेट, Virtual Machine आप यहाँ से भी लॉन्च कर सकते हो। अगर आप चाहो, जो एक्शन मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बोला था कि उसको आप सेपरेट भी Virtual Machine को आप सर्च करके आप डिप्लॉय कर सकते हो resource group के साथ। यहाँ से भी आप क्रिएट करोगे तो ये आपका under web server demo RG create हो जाएगा, यहाँ से भी कर सकते हो। और ये देखो आपको Virtual Machine में ये सारी services relevant to your Azure हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे कितने पेजेस हैं, ऑलमोस्ट रिजल्ट है जी 291, फिल्टर आपने कर दिया, ठीक है, और 20 पेजेस हैं इसके। और अगर आप फिल्टर को, अच्छा फिल्टर क्या लगा हुआ है ऊपर आप चेक कर सकते हो, pricing all, operating system all, publisher type all, ये azure सर्विसेज इसमें 291 प्रोडक्ट्स हैं, ये आपको दिख रही हैं 291 प्रोडक्ट्स हैं। और अगर आप फिल्टर इसका यहाँ से ऑफ भी करना चाहो, यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं क्लियर करके, ऐसे फिल्टर को आप यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। ये फिल्टर जो लगा था कि जस्ट azure सर्विसेज हैं, तो इसको आप यहाँ से टिक करके दोबारा कर लें। और अगर आप यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर किसी किस्म की यहाँ पे आप क्लिक करने पे अगर आप चाहो तो ऑपरेटिंग सिस्टम में आप सिर्फ इसको कह सकते हो कि मुझे कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम से रेलेवेंट यहाँ पे आपने उसको प्ले करना है। अगर यहाँ पे देखें स्टूडेंट्स तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको दिख रहा होगा विंडोज सर्वर 2019 भी है, 2016 भी है, 2012 भी है, और ये आपको नीचे लिनक्स की भी डिफरेंट सर्वर की वेरिएशन आपको नजर आ रही है। सुशी भी है, रेड हैट लिनक्स है, डेबियन है, सेंटॉस है, उबंटू है। इनमें से अगर आप किसी ऑपरेटिंग सिस्टम से रेलेवेंट अगर आप इसको सर्चिंग करना चाह रहे हो, ये मार्केट प्लेस में यहाँ से आप फिल्टर आउट भी कर सकते हो। ये देख रहे हैं, मैंने सिर्फ विंडोज के सर्वर देखने हैं 2016 वाला, ठीक है। ये सारी ऑप्शंस बाय डिफॉल्ट एक्टिवेट थी, इसमें लिस्ट में वो सारी आपको सर्विसेज नजर आ रही हैं, सिर्फ 2016 की फिलहाल आपने देखना है। ये ले, ये आप यहाँ से बड़े अच्छे तरीके से फिल्टर अप्लाई करके देख सकते हैं। ये जस्ट वन सिलेक्टेड है और ये अब आपको तमाम वो सर्विसेज नजर आ रही हैं जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो 2016 है, क्योंकि आपने लिस्ट में कहा है उसे यहाँ से, ठीक है। अगर सब देखने हैं तो ये भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तो मार्केट प्लेस आपके पास एक ऑप्शन है, अगर इधर से आप जाना चाहें और एक्टिवेट करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं करता हूँ क्रॉस, इसको भी अगर आपने resource group को भी बंद करना है, resource group बन गया जनाब। हम यहाँ पे वीएम सर्विसेज को सर्च करते हैं, ये वैसे यहाँ पे भी नजर आ रहा है, और अगर आपको मैंने अदर वे बताया था कंप्यूट में भी जाके ये देख सकते हो। ये कंप्यूट की कैटेगरी के अंदर आपकी आती है Virtual Machine, यहाँ से भी देख सकते हो, फिल्टर आउट भी करके भी देख सकते हो, यहाँ सर्च करके भी देख सकते हो। अल्टीमेटली आपने वीएम को लॉन्च करना है। ये ले जनाब, क्रिएट Virtual Machine. अब मैं जल्दी से करने लगा हूँ काम।
सब्सक्रिप्शन होगी, resource group आपने बना दिया था, वेब सर्वर डेमो। और अगर आप नया बनाना चाहो यहाँ से, कल जैसे मैंने बनाया था यहाँ से बनाया था, वेब सर्वर वीएम, ये मैंने नाम दे दिया। यहाँ से आप इसको दे सकते हो, जैसे आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन के आइकन पे आते हो तो ये आपको डिटेल भी बताता है, इसको ज़रूर स्टडी कीजिएगा। रीजन हमने यही रहने देते हैं, रिडंडेंसी मुझे नहीं रिक्वायर्ड, इंफ्रास्ट्रक्चर मुझे नहीं चाहिए, और इसकी सिक्योरिटी टाइप भी रहने दो। यहाँ पे जाके मैं अपना उस सर्वर को, ये सर्वर मैं यहाँ से, ये देख रहे हो आप 2019 भी है, 2022 भी है, और फिलहाल मुझे ये सर्वर के ऊपर मैंने प्लान किया है कि मैंने twenty twenty, twenty sixteen data center इसको वेब सर्वर के तौर पे मैं लॉन्च कर रहा हूँ। फिलहाल मैं 2016, ये देखो अभी कोई इशू नहीं आ रहा, वक्ती तौर पे अगर आता भी है तो ये देखो अभी कोई एरर नहीं आ रही। 2016 मैंने डेटा सेंटर वर्जन ले लिया, आर्किटेक्ट बता दिया, और यहाँ पे मुझे करंटली ये अब चूंकि मुझे प्रोसेसिंग थोड़ी सी ज़्यादा पावर चाहिए होगी तो मैं 3.5 जी बी के साथ 91.98 पर मंथ के साथ इसको डिप्लॉय करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो ये इसमें आपको प्रोसेसर्स, रैम, ये आपको इसका एक बना हुआ एक आपके पास सिलेक्टेड मॉडल है। आपने इसमें से जो आपने सिलेक्ट करना है, आपको जो रिकमेंडेड आपको चाहिए, इसमें से रिसेंटली जो यूज़ किए हैं वो नज़र आ रहे हैं, और रिकमेंडेड ये है। इनमें से जो आप लेना चाहो, अगर आपको अच्छी कंप्यूट चाहिए तो 4 वर्चुअल सी पी यूज़ के साथ आप जा सकते हो, सिक्सटीन जी बी रैम के साथ जा सकते हो। चार्जेस देख लो, चार्जेस मंथली ज़्यादा पड़ेंगे। इसका मतलब है आपके पास जो azure रिकमेंडेड इमेज पब्लिश जो हुए में अवेलेबल हैं वो भी देता है, प्लस सी ऑल इमेजेस में जाके आप अपनी मर्जी से भी ले सकते हो। तो मैं इस वक्त चाहूँगा कि 1 C P U and three G B ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे अकाउंट बता दो, पासवर्ड बता दें, टू टाइम आपको करना होता है, और इसकी कंपोजिशन आपको बता भी रहा है कि आपने अल्फ़ाबेट देने हैं, न्यूमेरिक वैल्यू देनी है, स्पेशल करेक्टर का कॉम्बिनेशन, कम से कम 3 ग्रुप्स आपने यूज़ करने हैं पासवर्ड में। ठीक है जी, ये सिंपल नहीं होना चाहिए, 3 ग्रुप ऑफ करेक्टर्स इसमें इंक्लूड होने चाहिए। ठीक है जी, A B C 1 2 3, special character small A B C हो सकती है, बड़ी हो सकती है, 4 ग्रुप्स में से 3 कम अज़ कम इसका हिस्सा हो। ठीक है, तो ये आपने ये दे के, और फर्दर चूंकि मुझे इसको कनेक्ट करना है, रिमोटली करना है, तो ये पोर्ट मुझे इनबाउंड पोर्ट सेलेक्ट करनी पड़ेगी। और ये देखो, ये बता भी रहा, this will allow all IP addresses to access your virtual machine, this is only recommended for testing. ठीक है जी, ये टेस्टिंग के लिए।
यहाँ पे मुझे एसएसडी कॉस्ट वाइज ये कब आप सूट करती है, बेस्ट फॉर प्रोडक्शन, जहाँ पे परफॉर्मेंस सेंसिटिव वर्कलोड होता है वहाँ पे एसएसडी प्रीमियम की तरफ आप चले जाते हो। जहाँ पे ये आपको standard SSD best for web server lightly use enterprise application and dev test, ठीक है। तो करंटली मुझे मेरे ख्याल में हमारा चूंकि वेब सर्वर ही बन रहा है तो हम ये इसके साथ जा सकते हैं, ठीक है, जिस तरह आपको वो बता रहा है और उसके साथ चलो आप। और भी हैं नीचे, best for the production workload that need storage resilience against zone failure. Zone अगर फेलियर हो जाता है तो इसमें आपको रेजिलियंस देगा, आपको रेप्लिका कहीं दूसरे डेटा सेंटर से आपकी अवेलेबिलिटी को मेक श्योर करता है, ठीक है। ये भी है स्टैंडर्ड एसएसडी। तो करंटली मैं मेरे ख्याल में हम इसके साथ जा सकते हैं, थोड़े चार्जेस बढ़ जाएंगे और ये आपको नोट भी दे रहा है नीचे, ठीक है जी। नेटवर्किंग का पार्ट, नेटवर्किंग के पार्ट में आपको आ, इसको चूंकि आईपी रिक्वायर्ड होता है तो दो तरह के आईपी कल भी मैंने बताए थे। अच्छा, इसमें मैं क्रिएट करना सिखाऊंगा इंशाल्लाह, जब virtual network की लैब हम करेंगे तो उसमें मैं आपको क्रिएट करना नेटवर्क को, उसका आईपी की आ, जो है जो स्पेस है, पूल ऑफ आईपी कैसे सेट करते हैं। और यहाँ पे अगर आपको टेन का नेटवर्क नहीं प्राइवेट में चाहिए, आपको वन नाइन टू का चाहिए, क्लास सी का चाहिए वो भी दे सकते हो, क्लास बी का चाहिए तो वन सेवेंटी टू डॉट फिफ्टीन से थर्टी वन तक पूल होता है, ये भी आप कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट वैसे ये देता है, आज मैं डिफ़ॉल्ट के साथ ही चलता हूँ, और एक आईपी भी मिलेगा, ठीक है जी। और आपको पब्लिक आईपी चाहिए, और ये क्यों होता है public IP if you want to communicate with the virtual machine from outside the virtual network. तो मैं चूंकि आउटसाइडर हूं और अपने लैपटॉप से इसको एक्सेस करूंगा डाटा सेंटर के ऊपर मैं डिप्लॉय जो करने जा रहा हूं, तो ये आपको एक आईपी चाहिए होगा। बाकी नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप जो है, network inter card, interface card वो बेसिक ले लेते हैं, और पोर्ट अलाउड है आरडीपी थ्री थ्री एट नाइन, ठीक है जी। और पब्लिक आईपी आप ये देखो एक छोटी सी ऑप्शन है, delete public IP and network interface when VM is deleted. VM को खत्म करते ही ये भी डिलीट कर दे, ठीक है। बाज़ औक़ात ना ये चेकबॉक्स ऑफ अगर आप रखो तो होगा पता क्या कि आप अगर वीएम डिलीट भी कर दो, जो आईपी है जो आपको पता है सर्विसेज में कल आपको मैंने दिखाया भी था, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड की भी सर्विस ऑन होती है, पब्लिक आईपी भी सर्विस ऑन होती है, तो वो आपको डिलीट resource group को करते ही वो खत्म हुए थे। अगर ये ऑप्शन ऑन कर दी जाए तो याद रखना अगर वीएम को भी खत्म करते हो तो वीएम के साथ कनेक्टेड दो चीजें आपकी ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएंगी, एक पब्लिक आईपी, एक नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। कल मैंने आपको दिखाई थी ना छह सर्विसेज थी जिसमें एक वीएम था और दो ये वाली थी। ये ऑन करने का ये फायदा है कि वीएम को खत्म करते ही उससे साथ कनेक्टेड पब्लिक आईपी और नेटवर्क इंटरफेस कार्ड की सेटिंग वो रिमूव कर देता है। लेकिन हमने तो करना ही resource group है, लेकिन ये आप अपनी नीड के मुताबिक इसको ऑन ऑफ कर सकते हो। लें जनाब, अच्छा, इसमें प्रीवियस स्टेप में ना ये इसमें लोड बैलेंसिंग की बात हो रही है। Place this virtual machine behind an existing load balancing solution. ये मैंने आपको बोला था कि वेबसाइट अगर आपने लॉन्च की और आपका ईद का फेस्टिवल आ रहा है, ठीक है, और आपको वेब सर्वर की आपको हाई अवेलेबिलिटी को मेक श्योर करना है, प्रोसेसिंग आपको चाहिए ज़्यादा, तो आप लोड बैलेंसर लगा सकते हो। तो लोड बैलेंसर सोल्यूशन आपको मैं इंशाल्लाह जब करवाऊंगा उस लैब में इसका आपको बता दूंगा। फिलहाल इसको ऑफ रखो। मैनेजमेंट है जी, किस तरह मैनेज करना चाह रहे हैं जनाब, इसको भी आज थोड़ा सा हम देख लेते हैं। ये मैंने आपको कल भी बताया था, खासतौर पे ये दो ऑप्शंस, ये आप अगर इसको एक्टिवेट कर देते तो चलें आज इसको भी देख लो। ऑटो शटडाउन, अगर आप इसको क्लिक कर दें, अच्छा इसको एक चीज याद रखिएगा, वीएम जब आपकी लॉन्च हो जाती है ना तो उसके जो ब्लेड है ना, ब्लेड ओवरव्यू और बाकी ऑप्शंस के अंडर, वहां पे भी ऑटो शटडाउन वहां पे भी आता है और अनेबल बैकअप वहां पे भी आता है। ये अभी आपने इस्तेमाल नहीं करनी, लेकिन अगर आप इसके बारे में जानना चाहो तो बता दूं आपको लाइटली कि आप अपनी वीएम लॉन्च करते हो, करने के बाद आपका डे ऑफ हो जाता है, आपने कोई एक्शन उस पर किया हुआ है, कोई ऑटोमेटिक जॉब आप वहाँ पे परफॉर्म कर रहे हो उस वीएम के ऊपर, और आप नाइट में और या उसको ये चाह रहे हो कि इस टाइम पे ये ऑटोमेटिकली आपका शट डाउन कर दे, तो शट डाउन आपके पास एक सिंपल ये ऑटोमेटेड जॉब आपकी कर देगा, बजाय मैनुअली आप शट डाउन करो, ये ऑटोमेटिक इस टाइम पे आपका शट डाउन हो जाएगी मशीन, जैसे आप यहाँ पे टाइम देते हो और जोन यहाँ पे बता देते हो। फॉर एग्जांपल आपको पाकिस्तान टाइम पे या यूएई टाइम के ऊपर आपको इसको शट डाउन करना है, इसका एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट आप करके देख सकते हो। जैसे आप ये क्लिक करते हो और यहाँ पे आप टाइम अगर बता दो रात नौ बजे पीएम, ठीक है, ऑटोमेटिक ये मशीन शट डाउन हो जाएगी। और एक और काम करेगा कि आपकी शट डाउन करने से पहले आपको इस ईमेल के ऊपर जो आपने यहाँ पे दी हुई है, जो कि मैंने आपको पता है ये मेरा अकाउंट इस ईमेल के ऊपर रजिस्टर हुआ हुआ है, यहाँ पे भी आपको दिख रहा है, ठीक है, तो ये मुझे ईमेल भी आएगी बिफोर शट डाउन। एक अच्छी ऑप्शन है, अगर आप इसको करना चाहो यूज कर सकते हो। फिलहाल इसको मैं कर देता हूँ ऑफ। इसका फायदा ये होता है कि आप बाज़ औक़ात आप जो है वो शट डाउन नहीं कर पाते, आप बिजी हुई स्केड्यूल की वजह से आपके ऊपर लोड बहुत ज़्यादा है, आपने वीएम्स डिप्लॉय कर दी हैं, लेकिन शट डाउन आप हर इवनिंग को रात बारह बजे शट डाउन करना चाह रहे हो, बिजनेस ऑफ हो गया, आप अपने वीएम्स को जो किसी मकसद के लिए, ऐप्स जो किसी मकसद के लिए वीएम के ऊपर लगी हुई थी, उनको आपने शट डाउन करना, गो के ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर आपको है नीड तो ये एनेबल कर सकते हो। और इसमें एक और चीज़ जो अच्छी है, वो आप इसका बैकअप भी एनेबल कर सकते हो। होगा क्या कि वीएम के ऊपर आपके कंटेंट पड़ा हुआ है, ठीक है, आपकी वेबसाइट भी हो सकती है, आपकी कोई फाइल्स फोल्डर डाटा भी हो सकता है। अगर आप इसका बैकअप लेना चाहो तो इसको अनेबल कर देना। मैं आपको इंशाल्लाह बैकअप एंड मॉनिटरिंग का जब पार्ट आएगा तो बैकअप हम वहां से इसको ऑन करके वीएम का, ये वीएम का बैकअप की बात हो रही है, हम ये याद रखिए हम करके आ रहे हैं, Virtual Machine क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये Virtual Machine का बैकअप बन जाएगा। और ये देखो बैकअप मकसद क्या होता है, रिकवरी। खुदा ना खास्ता अगर आपका वीएम किसी वजह से आपका जो है वो अनअवेलेबल हो जाए तो आपने उसका जो डाटा है वो लॉस होने का खतरा आपको हो सकता है, ठीक है। तो आप इस चीज को मेक श्योर करते हो, ये रिकवरी सर्विस वॉलेट होता है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। जब मैं आपको बैकअप करवाऊंगा इंशाल्लाह टॉपिक, उसमें आपको बताऊंगा। अच्छा, बैकअप आपने कब कब लेना है, पर डे बैकअप लेना है, मल्टीपल, आ, हर आपने थर्टी डेज के बैकअप चाहिए, आपको one to five days operational tier चाहिए, once a day once a day backup चाहिए। ये ऑप्शंस हैं इसकी, ठीक है, ये काफ़ी सारी हैं। तो इंशाल्लाह ये मैं आपको बैकअप पॉलिसी क्या रखनी है, पॉलिसी भी आप बना सकते हो। फिलहाल आप इसको भी ऑफ ही रखो। इसका असल मकसद क्या होता है ये मैं बता दूं कि आपने अपनी वीएम जो हैवीली आपकी जो है उस पर कंटेंट आपने जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए पब्लिश किया हुआ है उसके ऊपर, तो उसको अगर आप चाहो उस वीएम का आप बैकअप भी रख सकते हो, कोई भी रीजन हो सकती है। ये मॉनिटरिंग का पार्ट आ गया। अभी मुझे मॉनिटरिंग में ऐसा कुछ नहीं रिक्वायर्ड, नेक्स्ट कर देते हैं। एडवांस में भी मुझे अभी फिलहाल कुछ नहीं रिक्वायर्ड, ठीक है जी। ये आप यहाँ पे बाकायदा आप डिफरेंट स्क्रिप्ट्स को रन कर सकते हो कॉन्फ़िगर करने के लिए, ये उस काम के लिए होता है। ऐप्स को आप यहाँ पे आप डाउनलोड के लिए डिप्लॉयमेंट वीएम आफ्टर डिप्लॉयमेंट, ये क्या कह रहा है आपको, VM application contain application file that are securely and reliably download on your VM after deployment. ये ऑटोमेटिकली आप जो जो इसके ऊपर एप्लीकेशन रखोगे वो आपकी वीएम बनते ही उसके ऊपर डिप्लॉय हो जाती हैं। ये एक अच्छी ऑप्शन है, इसको भी इंशाल्लाह किसी रोज हम चेक कर लेंगे। अभी फिलहाल मैं सिंपल आपको यहाँ पे टैगिंग के ऊपर जा रहा हूँ। टैग वही है जो resource group के दिए थे, और अगेन मैं आपको बता दूं इसका मकसद क्या होता है, ताकि आपको बिलिंग और आपकी रिसोर्सेज आप डिपार्टमेंट वाइज या रीजनल बेस से इसको टैग के थ्रू रिप्रेजेंट करवाना चाह रहे हो। ले जनाब, इसकी प्राइस आ गई है, रिव्यू कर रहे हैं और ये ऊपर आपका वैलिडेट कर रहा है, हो गया, एवरीथिंग is okay. Price आपको बता दी, ये सारी चीज़ें, और इसके अंदर क्या क्या बेसिक जो आपने सब्सक्रिप्शन कौन क्या है, resource group क्या है, Virtual Machine का नाम, किस रीजन में, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये वो, आपने जो ऑपरेटिंग सिस्टम उसकी जो साइज आपने विद अकाउंट यूज़र नेम जो आपका मशीन का ऑनर है, जो क्रेडेंशियल्स जिसके थ्रू आप उसको एक्सेस करोगे और प्रोटोकॉल जिसके थ्रू आप रिमोटली एक्सेस करोगे। डिस्क वाइज ये आपके पास स्टैंडर्ड एसएसडी लोकली इसमें रिडंडेंसी है और इस पर मैनेज डिस्क पे ऊपर लगी हुई है। साइज ऑलमोस्ट 127 होता है। नेटवर्किंग का पार्ट आ गया, इसमें आपने वी नेट की सेटिंग ऑन की हुई है और इस पर आपको प्राइवेट आईपी इस सीरीज का मिलेगा। और इसमें मैंने आपको कल भी बोला था कि इसका फोर्थ आईपी आपके पास अवेलेबल होगा। फर्स्ट थ्री जो होते हैं और लास्ट वन आपका इसमें अनअवेलेबल होता है, बल्कि फर्स्ट जीरो वन टू थ्री ये फोर हो गए और लास्ट वन इज फाइव। तो फाइव आईपीज याद रखना इस नेटवर्क में आप जो azure, microsoft azure अपने लिए रिजर्व करता है। उसमें से एक गेटवे होता है, डीएनएस होता है और इसी तरह ब्रॉडकास्ट और नेटवर्क आईडी होता है। ये मजीद इसकी मैनेजमेंट की, मॉनिटरिंग की, जो अभी आपने रिसेंटली सेटिंग की है उससे रेलेवेंट आपको समरी दिखा रहा है। ये देख रहे हैं, सारी वही है। अच्छा जी, एक काम और कर सकते हैं, अगर आप देखना चाहो इसका टेम्पलेट भी डाउनलोड कर सकते हो। ये जेसॉन में होता है, ये आमतौर पे स्क्रिप्ट होता है आपका, जो एक बहुत ही आपकी ऑटोमेटेड जॉब के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है। तो ये आप यहाँ से इसको देख सकते हो। ये देखो, ये सारी जेसॉन लैंग्वेज है। बैकएंड के ऊपर जो आपकी लैंग्वेज इंप्लीमेंट होती है ये उसके बारे में आपको दिखा रहा है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले आपने इसमें डिफरेंट जो सेटिंग्स की हैं, इसकी लैंग्वेज में कोडिंग आपको यहाँ पे दिख रहा है। नेटवर्किंग का पार्ट हो गया, टैग्स आपने जो लगाए थे ये देखा है, ये टैग्स वगैरह, ये बैकएंड के ऊपर लैंग्वेज स्पेसिफिक जो इसकी इससे रेलेवेंट है वो आपका जेसॉन है। इसका पावर शेल स्क्रिप्ट भी देख सकते हो, सी एल आई स्क्रिप्ट भी देख सकते हो, पैरामीटर जो जो इसमें इस्तेमाल हुए हैं, टेम्पलेट जो है ये आपको यहाँ पे दिख रहा है। फिलहाल इसको कर दो क्रॉस, अभी हमने इस डिटेल में नहीं जाना, ठीक है। ये यहाँ से डाउनलोड करते आपके ऑटोमेशन के लिए होती है। बाद औक़ात आपको ये जो है वो स्क्रिप्ट के थ्रू प्ले करना होता है, अपनी वीएम को लॉन्च करना होता है। विद इन नो टाइम आपको इतनी मेहनत करनी पड़ रही है ना, कितने सारे आपने इसमें वो टैब्स के थ्रू क्रॉस होके यहाँ पे आए, लेकिन अगर आप इसमें स्क्रिप्ट के थ्रू या सी एल आई मोड में भी यही काम करना चाहो, विद इन नो टाइम आप इसको लॉन्च कर सकते थे। फिलहाल मैं क्रिएट करता हूँ। ये नोटिफिकेशन के ऊपर आप फोकस करो, डिप्लॉयमेंट इन प्रोग्रेस, और ये जनाब ये आपको ऊपर बता भी रहा है।
और यहाँ पे डिटेल दिखा रहा है जो डिप्लॉयमेंट की है, जिसमें virtual network ओके हो गया स्टेटस, आईपी ओके हो गया status, network security group okay हो गया स्टेटस। अब देखो नया और इसके अंदर जो सर्विसेज ये आ गई, ये वीएम ऑलमोस्ट क्रिएट कर रहा है और इसके साथ ही जो इसका नेटवर्क आईडी है वो भी यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। अगर आप इसकी ऑपरेशन डिटेल को स्टडी करना चाहो यहाँ से भी देख सकते हो। सब्सक्रिप्शन बता रहा है, इसकी आईडी बता रहा है, करंटली क्या हो रहा है, रनिंग मोड में है, इस टाइम पे लॉन्च किया गया, दस सेकंड ड्यूरेशन होगी, ट्रैकिंग रिकॉर्ड पूरा आपको स्टेटस बता रहा है। ले जनाब, अब मैं जल्दी से इसको रिमोटली एक्सेस करूंगा विद क्रेडेंशियल सुपर और पासवर्ड। और ये देखो, ये साइट के ऊपर नोटिफिकेशन में आपको अलर्ट भी आ गया कि आपका जी आप जंप कर सकते हो, इस रिसोर्स पे क्रिएट हो गई है जो आपने डिप्लॉय किया है। वेब सर्वर वीएम लॉन्च हो गया, स्टेटस भी आपको बता रहा है, करंटली स्टार्ट स्टेटस है और आईपी ये देखो ये मिल गया, ये पब्लिक आईपी होता है। और इसके अलावा आज मैं आपको इसका बताऊंगा DNS नॉट कॉन्फ़िगर्ड, ठीक है। और ये सब्सक्रिप्शन की आईडी है जो कि आपको इधर भी दिख रही है ये, और ये आपके पास सब्सक्रिप्शन है, ये आपकी लोकेशन है, स्टेटस इज रनिंग, टैग्स आपके पास ये मौजूद, virtual network और के रेलेवेंट ये सेटिंग्स आ गई, नेटवर्किंग की आ गई, साइज की आ गई, डिस्क की आ गई, अवेलेबिलिटी, स्केलेबल, ऑटो शटडाउन, यही देखा, ये ऑटो शटडाउन ये आ गया, ठीक है। ये सारी ऑप्शन यहाँ से भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, अगर आपने उस वक्त नहीं की तो आप बाद में यहाँ से कर लीजिए। ये देख रहे हो, backup and auto shutdown यहाँ से भी कर सकते हो, ऑपरेशन डिफरेंट डिफरेंट है। अच्छा जनाब, कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट आपने यहाँ से करना है। अच्छा, इसमें थ्री डिफरेंट वेज होते हैं कनेक्ट करने के। अभी फ़िलहाल वो आपको सजेस्टेड मेथड फॉर कनेक्टिंग आपको बता रहा है। ये रिमेनिंग पार्ट जो है इसके हम इंशाल्लाह इसको भी अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन ये हम आम तौर पे यूज़ करते हैं फॉर लिनक्स सर्वर्स, ठीक है। तो अभी आरडीपी की तरफ चलते हैं और इसकी जो डायरेक्टली जो आपके पास simple way is that RDP file को आप डाउनलोड कर लो। इसको आप पावर शेल के थ्रू और सीएलआई के थ्रू भी आप इसको प्ले कर सकते हो, इस मशीन को आप कनेक्ट कर सकते हो। इंशाल्लाह उसको किसी और रोज़, अभी फ़िलहाल हमारा जो असल टारगेट है वेब सर्वर। नहीं जी, connect, more choices, use a different account, और यहाँ पे आप अपने क्रेडेंशियल्स जो आपने लॉन्चिंग टाइम दिए थे, नहीं जनाब, रिमोट सेशन कॉन्फ़िगर हो रहा है और ये रिमोट रिमोटली सुपर यूज़र जो है उसकी प्रोफाइल क्रिएट हो रही है और ये वीएम का desktop with server manager app ये आपको स्क्रीन के ऊपर आफ्टर फ्यू सेकंड्स ये आपको दिखेगा। यहाँ पे आज जो हमने इंस्टॉल करना है वो रोल जो वेब सर्वर के लिए रिक्वायर्ड होता है। अगर आपको ऑन प्रेमिसेस आपने कभी जॉब की हो और वहाँ पे आपने अगर अपनी वेबसाइट को आपने सर्वर को जो कि विंडो सर्वर है या 2016 है या 2012 है या 2019 है या 2022 है, उसको अगर आपने वेब सर्वर बनाना हो तो आपको उसमें सिंपल एक काम करना पड़ता है। सर्वर मैनेजर लॉन्च हो जाता है ऑटोमेटिक, अगर ना हो तो यहाँ से आप कर सकते हैं सर्वर मैन। अगर ये आपसे एक्सीडेंटली बंद भी हो जाए तो टेंशन नहीं लेनी, इसको आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हो। ये सर्वर मैनेजर, इसके अंदर ये आपके पास नाइन टाइल्स नज़र आ रही होंगी, हर एक टाइल की अपनी इंपॉर्टेंस है। विंडो पावर शेल है और विंडोज़ पावर शेल का integrated scripting environment, I S E scripting environment, control panel, task manager, ये तो आप एज ए विंडो यूज़र आपको पता ही है फाइल एक्सप्लोरर क्या होता है। नहीं जनाब, यहाँ पे अभी ये स्टेबल हो गया जी, एवरीथिंग इज ओके। अच्छा, यहाँ से जी आपने अब इंस्टॉल करना है वो रोल जिससे ये सर्वर जो है ये वेब सर्वर बन जाएगा। अभी ये सिंपल सर्वर है 2016 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। अगर आपको इसको वेब सर्वर बनाना है, you have to install a role. ये सर्वर का रोल डिफाइन करना पड़ेगा। क्या रोल है जी? ये एक वेब सर्वर है और इसके ऊपर हमें सर्विसेज चलनी है, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज IIS। ये यहाँ से आप कॉन्फ़िगर करोगे, यहाँ से कर लो या मैनेज में चले जाओ, सेम ऑप्शन ऐड रोल। ये विजिट आएगा जी, इसको आपने प्ले करना है। ऑलरेडी जो ऑन प्रेमिसेस जॉब करते हैं एडमिनिस्ट्रेटर, तो वहां पे भी आपको इसी तरह रोल कॉन्फ़िगर करना पड़ता है जैसे यहां कर रहा हूं, same same. Select installation type. You can install roles and features on a running physical computer or virtual machine. Role-based or feature-based installation, yes. Remote desktop services, no. मुझे ये चाहिए। Configure a single server by adding role, services or features. Machine with IP this one, with operating system this one, yes.
ये जी रोल, और यहाँ पे बिल्कुल बॉटम पे देखो ये है वेब सर्वर, ये आपने टिक करना है। और इसमें ये इसका कंसोल होता है, information internet information services I I S, ठीक है। तो इसको आपने ऐड करना है, फीचर है इसकी। ये जी टिक ऑन हो गया और ये देखो साइज डिस्क्रिप्शन देखो क्या लिखा हुआ है। क्या करता है जी web server? Provides a reliable, manageable and scalable web application infrastructure. चाहिए? यस चाहिए। ये बाकी भी इंपॉर्टेंट है, इंशाल्लाह जब डिस्कस होंगी कोर्स के अंदर तो बताऊंगा आपको। नेक्स्ट फीचर्स इसमें कोई हमें रिक्वायर्ड है? नो। जो एक्टिव हैं एक्टिव रहने, जो नहीं एक्टिव उसको वैसे ही छोड़ दो। इसमें ऐसा सच मुझे कुछ नहीं ऑन करना, डिपेंड करता है, आज हमें इसमें कुछ नहीं चाहिए। ले जी, अब आपको मजीद एक्सप्लेन कर रहा है। Web server are computer that let you share information over the internet और through intranet and extranet. The web server roles include internet information services with enhanced security, diagnostic and administration, and unified web platform that indica-, integrates IIS 10 version communication. और ये जी include the installation of role service that enable the static content, make minor customization such as default document and HTTP errors. चलते हैं जी नेक्स्ट। वेब सर्वर की रोल सर्विसेज हैं, ये आपको यहाँ बता भी रहा है कि आपको सपोर्ट देगा एच टी एम एल वेबसाइट बनाने के लिए। और इसमें क्या करना है नेक्स्ट अभी बताता हूँ, इसको ऐसे ही रहने दो। अच्छा, बाद औक़ात ना इस मशीन को रीस्टार्ट रिक्वायर्ड होता है इंस्टॉलेशन के बाद। रोल सर्विसेज, रोल्स या उसकी रोल सर्विसेज या उसकी फीचर्स। अभी हमने यही पढ़ा ना, ये तीन चार आपके पास पीछे बॉक्स आए थे, रोल्स थे या उसकी सर्विसेज थी या उसके अंदर की फीचर्स थी। तो बाद औक़ात आपको एज ए एडमिनिस्ट्रेटर आपको इसको जो है वो रिस्टार्ट करना पड़ता है कॉन्फ़िगर करने के लिए। ऑप्शनल है लेकिन एहतियातन ऑन कर दो, अगर जरूरत पड़े तो कर दे, नहीं है तो नहीं करे, ठीक है। ये नहीं, ये आपको बता भी रहा है। If a restart is required this server restart automatically without additional notification. Do you want to allow automatic? Yes कर दो, कोई बात नहीं। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, दोबारा से कनेक्ट हो जाएंगे। ये ऊपर आपको टाइटल दिख रहा होगा web server internet information services, और ये देखो ऊपर इंस्टॉलेशन में आपको फीचर इंस्टॉलेशन में ये सारी आपको यहाँ पे डिफरेंट लेबल्स आपको दिख रहे होंगे।
ये ब्लू बैंड आपको यहाँ पे नजर आएगा और ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट होता है तो इसको ये as a web server declare कर देगा। अब इसका डेजिग्नेशन क्या है? ये सर्वर एक रोल के साथ अब वेब सर्वर बन गया। और वेब सर्वर एक ऐसा सर्वर होता है जो कंटेंट जो होते हैं ना, जो आपकी वेबसाइट है उसका जो वेब पेजेस हैं वो यहाँ पे आप इसको रख सकते हो। अब वो कैसे रखे जाएंगे अभी बताता हूँ आपको। एक चीज़ आपको और दिखा दूं, ये नीचे आपको फाइल एक्सप्लोरर दिख रहा होगा, ये वाला। इस फाइल एक्सप्लोरर में जो आपने साइज डिप्लॉयमेंट के टाइम बताया, सी ड्राइव आपको दिखती होगी, साथ में एक टेम्परेरी स्टोरेज भी दे देता है, डी। अच्छा, सी ड्राइव में याद रखना इस रोल के बाद ना एक इनिट पब के नाम से फोल्डर बन जाएगा। किस नाम से? इनिट पब, मतलब इनिशियलाइजेशन और पब्लिकेशन ऑफ your content. ये देखो पहले नहीं था। ये सी ड्राइव दिख रही है आपको, टेम्परेरी भी तकरीबन सात जी बी की आपकी एक स्टोरेज है और ये तकरीबन एक सौ सत्ताईस जी बी की जो आपने साइज मेंशन किया था उसमें ये आपको मिल गया। अच्छा, इसमें बिफोर इंस्टॉलिंग दिस रोल ये फोल्डर नहीं था जो अब दिख रहा है। ये है जी वो फोल्डर, मैंने बोला था इनिट पब के नाम से। ये अगर आप पहले मैं आपको दिखाता ना इस रोल को चलाने से पहले, ये फोल्डर यहाँ पे नहीं था। अब आप कहोगे इस फोल्डर में है क्या? ये असल में वो लोकेशन है जहां पे आप अपने कंटेंट को पब्लिश करवाओगे जो वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले होंगे। लेकिन उससे पहले आप बैकग्राउंड में देखो क्या क्या हो रहा है। सक्सीडेड, क्लोज। एक और जो इंपॉर्टेंट चीज दिखी होगी, ये चार डिफरेंट आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिख रही थी, dashboard, local, all servers, file and storage. ठीक है, फाइल स्टोरेज में आपका वॉल्यूम, डिस्क, स्टोरेज पूल वगैरह ये पड़ा होता है। इसको इंशाल्लाह आज की लैब की हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको हम बैक कर लेते हैं, वापस आ जाओ। अभी जो मैंने देखना है वो एक इंपॉर्टेंट सर्विस रोल आपका बन गया और इसका रोल का नाम है आई I S. ठीक है, ये आपको दिख रहा है, इधर भी दिख रहा है। ठीक है, अच्छा अब आप लोगों ने करना क्या है, ये ये आपको इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज मैनेजर। अच्छा, ये रोल इंस्टॉल करने से पहले अगर मैं आपको इसका टूल्स मेन्यू की अंडरस्टैंडिंग दे देता, जिसमें कंप्यूटर सर्विसेज हैं, कंप्यूटर मैनेजमेंट है, ये वो ऑप्शंस हैं जो विंडोज़ के आप एज ए एडमिनिस्ट्रेटर या यूज़र आप इससे कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हो। जो नई चीज़ आती है after installation this role is this option, ये पहले नहीं थी, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज मैनेजर। एक चीज़ ये ऐड हुई है, दूसरी मैंने आपको बोला इसकी एक फिजिकल लोकेशन फोल्डर ऐड हुआ है इनिट पब के नाम से। जरा मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ, ये टूल ओपन किया, ये देखें, ये बाकायदा आपको इसको अगर आप चेक करो तो इसमें इसका बाकायदा ये कंसोल मैनेजर है पूरा, ठीक है। इसको एक्सपेंड करो तो यहाँ पे साइट्स भी आ रही हैं, ये देखो एप्लीकेशन पूल है, इसकी दो डिविजन्स आपको नजर आ रही होंगी। एक तरफ लिखा हुआ है वेब सर्वर वीएम, ये वही है नाम जो आपने पोर्टल पे दिया था, मशीन का नाम, ये साइट्स, ये डिफॉल्ट वेबसाइट, ये यहां से भी आप देख सकते हो। अगर आप चाहो इसको यहां से भी व्यू कर सकते हो। ये डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट होता है। डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट को अगर आप यहाँ पे डबल क्लिक करो तो ये आपको बता ये रहा है, use this feature to specify default files to return when a client does not require specific file. और इसमें याद रखिएगा, सबसे पहले आपको इस फाइल को सर्च करता है। अगर आपने अपनी वेबसाइट के कंटेंट लोड करोगे ना तो बाय डिफॉल्ट ये एक फाइल होती है, एएसपी फाइल होती है, index dot H T M L आपकी फाइल होती है बाय डिफॉल्ट। आपका जो लैंडिंग पेज होता है आमतौर पे कंपनी का, वो index dot H T M L होता है, फर्स्ट पेज जिसे बोलते हैं। और अगर ये ना बने हो पेज, अगर आपने खुद से index dot H T M L मैं बनाता हूँ अभी, अभी मैं आपको बना के दिखाता हूँ। अभी एक मैं फाइल बनाऊंगा, उसका नाम रखूंगा index dot H T M L, लेकिन ये कहाँ बनाऊंगा, इनिट पब में, जो सी के अंदर आपका फोल्डर अभी दिखाया था। अच्छा, मैं उस फोल्डर में जाता हूँ अभी थोड़ी देर में, उस फोल्डर में एक फाइल बनी होगी, ये वाली, ये बाय डिफॉल्ट होती है, internet information services start dot H T M L. ये मैंने लोकेशन डिफ़ॉल्ट वेबसाइट में दोबारा से देखो, ये है जी डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट, डबल क्लिक करना है आपने इस पर। ये वो फाइल्स हैं जो लोकेटेड होनी चाहिए अगर आपने अपनी वेबसाइट को पब्लिश करना है। इन नामों से फाइलें पड़ी होनी चाहिए। अब वो मैं दिखाता हूँ आपको, जरा आ जाओ एक्सप्लोरर में। ये आपको दिख रहा है दिस पीसी, दिस पीसी में आपने जाना है, सी ड्राइव पे जाना है, इनिट पब में जाना है। इनिट पब में जाके ये वो फोल्डर है जिसका नाम है डब्ल्यू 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 रूट। इसमें अगर आप जाओ, ये वो फाइल है जो बाय डिफ़ॉल्ट जब आप अपनी वेबसाइट को ओपन करोगे ये कंटेंट दिखेगा जो इसमें है। दिखाऊं क्या है, ये देखो, ये टेम्पलेट होता है, बाय डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट होता है, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज का टेम्पलेट होता है। ये कुछ इस तरह का होता है, ये वाला, ये टेम्पलेट है, ठीक है। इसका मतलब है आप लोगों को थोड़ी देर में ना ये पेज दिखने वाला है। अभी मैं आपको थोड़ी देर में कहूँगा ये पेज ओपन करके आप भी देख सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको यही चाहिए इसी को रखो, और अगर आपको इंडेक्स के नाम से आपकी कंपनी का कोई पेज है वो चाहिए, आप वो भी कर सकते हो। चलें एक काम करता हूँ, मैं इसी को थोड़ा सा चेंज करके और उसमें उसका टाइटल दे देता हूँ my training page, my training page यहाँ पे लिख देता हूँ इस जगह पे। अब वो कैसे लिखूंगा ये देखो, क्लोज कर दो उसको, दोबारा से देखो, ये आपको एक फाइल नजर आ रही है, ये पीएनजी फाइल होती है। इसको जरा ओपन करता हूँ और आपको जरा मैं चेंज करके दिखाना चाह रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा आइडिया हो जाए। पेंट में चलते हैं, चलें। ये वही पेज है जो आपको भी दिख रहा था, थोड़ी सी इसमें चेंजिंग कर लेते हैं। हमारी एक ट्रेनिंग कंपनी है, उसका नाम लिख देते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट कर देते हैं ना ताकि हमें आइडिया हो ज़रा। ठीक है जनाब, सेव कर लेते हैं। अब आपको दिखाता हूँ ये पेज। ठीक है, ये हमारी समझ लो वेबसाइट है।
इसको आप यहां से भी देख सकते हो, ब्राउजर, ये लिखा है ब्राउज पोर्ट नंबर 80 HTTP, देख रहे हैं ना, HTTP port number 80। ये मैं अभी आपको लोकली सारा कुछ दिखा रहा हूं, अभी पब्लिकली मैंने नहीं इसको किया कुछ, लोकली दिखा रहा हूं। ये देखो, ये ओपन हो गया वही पेज। ये भी मैं अपने सर्वर पे इसको प्लान कर रहा हूं कि मैंने कंटेंट अपना पब्लिश कर दिया। कंटेंट पब्लिश करने की लोकेशन मैंने आपको स्टूडेंट्स बता दी है। आपने करना क्या है, इसको मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू रूट में जाना है, सी ड्राइव पे, और वहां पे जो कंटेंट मैंने रखने हैं, वेबसाइट रखनी है, नंबर ऑफ पेजेस रखने हैं, वो इस फोल्डर में रखूंगा। और मैंने फॉर the time being मैंने समझ लो एक पेज बना दिया और ये रख दिया अपना टाइटल वाइटल दे के। अब ये आपको दिखना चाहिए थोड़ी देर में। और यही मेरे इसमें जो आपका मेन लैब है उसका आज एजेंडा ये था कि मैंने अपनी वेबसाइट लॉन्च करनी है, वेब सर्वर पे कंटेंट पब्लिश करना है और all over the globe internationally वो आप देख सको। अच्छा जी, ये आपने काम कर दिया। इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस मैनेजर का अगर सर्वर आपने बंद भी कर दिया कोई मसला नहीं, दोबारा से ओपन कर लो यहाँ से, ये सर्वर मैनेजर, ठीक है। तो सर्वर मैनेजर के थ्रू आप लोगों ने क्या किया, आपने इसमें एक रोल इंस्टॉल किया है यहाँ से, ठीक है, ये आपको समझ आ गई होगी बात यहाँ तक। और उसके बाद आपने कंटेंट आपने पब्लिश किए इन दिस फोल्डर जो कि यहाँ पड़ा हुआ था। ये मैंने अभी तक काम किया है, ठीक है जी। अब नेक्स्ट, अब आपको मैंने ये कंटेंट दिखाना है। ये वीएम है जी, वीएम अगर आपने आपने वीएम बंद नहीं करनी, वीएम ओपन ही है, मिनिमाइज करने लगा। ये मैं पोर्टल पे आ गया वापस, ठीक है। ये मैं पोर्टल जहां से इसको मैंने रिमोटली आपके उस सर्वर को कनेक्ट करके उसको आ, जो है वो वेब सर्वर भी बनाया और उसकी कंटेंट भी पब्लिश कर दी। अच्छा, यहाँ पे भी अभी कुछ चीजें हमें चाहिए, जैसे ओवरव्यू में जाता हूँ, ये वेब सर्वर है ना ऊपर वीएम, ये वीएम है असल में आपकी, ये वो आईपी है जिसके थ्रू मैं इसको ओपन करूंगा। ये देखिएगा, ये आईपी आप को अगर मैं दे दूं आप भी ओपन कर लोगे इसको, बल्कि मैं आपको भी सेंड करता हूं, आप मुझे बताइएगा क्या ये आपके पास ओपन हो रही है कि नहीं।
ये देखिएगा, ये आईपी मैंने आपको भेज दिया है। इस आईपी पे आप लोग कॉपी पेस्ट करके ज़रा चेक कीजिएगा, क्या ये आपको ये जो कंटेंट है क्या आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है? नहीं दिखेगा, अभी ये नहीं दिखेगा। चेक कर लो आप, मैं अपने पास चेक कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, मुझे इसके कंटेंट ओपन नहीं हो रहा। अच्छा, अब आपने क्या स्टेप लेना है वो बताने लगा हूँ। ये देखिएगा, आपने वेब सर्वर पे जाना है, ये देखो, ये इसी तरह आपको भी आ रहा होगा, ठीक है। अब आपने जाना है, इसमें मुझे इसकी पोर्ट 80 को ओपन करना पड़ेगा। आपको मैंने दिखाया था ना H T T P port 80, ये कहाँ पे सेट होती है, कॉन्फ़िगर होती है। इसके लिए आप लोगों ने इस वीएम की, इस वीएम की कुछ सेटिंग्स रिक्वायर्ड है यहाँ पे जो मैंने नहीं की थी अभी तक, वो मैं बताने लगा हूँ। ये देखो, ये अंडर वेब सर्वर वीएम, आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करो, ठीक है। ये DNS को भी कॉन्फ़िगर करते हैं, ये भी मैं बताता हूँ अभी आपको। ये आईपी वही है जो ऊपर आपको मैंने दिया है, ठीक है। यहाँ पे अब आपने क्या करना है जिससे ये आपको इसके कंटेंट आपको मिल जाए। नेटवर्किंग, आपने ब्लेड में जाना है, इस Virtual Machine के ब्लेड में जाना है। ये ब्लेड है इसका ओवरव्यू जो कि मैं आपको दिखा रहा था स्टार्ट में, जहां से कनेक्ट किए थे, ठीक है। एक्टिविटी लॉग भी है जहां को वो आपको बता भी रहा है, ये दिखा है आपको जो जो आप एक्शन कर रहे हो, रिजॉल्व, अपडेटेड, सक्सीडेड। यहाँ पे मैं आपको एक्सेस भी दे सकता हूँ, एज एन ऑनर मैं आपको इस मशीन की एक्सेस भी दे सकता हूँ। टैग्स यहाँ से देख लो। अब आपने जाना है नेटवर्किंग में, ठीक है, नेटवर्किंग में चले जाओ और नेटवर्किंग में जाके जब तक आप इसमें पोर्ट ओपन नहीं करोगे, आरडीपी आपको पता है, जब आप लॉन्च कर रहे थे आरडीपी भी था और उसको अगर आप थोड़ा सा क्लिक करते ना उसमें एचटीटीपी भी था, hyper text markup language, sorry hyper text transfer protocol. इसकी पोर्ट होती है 80, और ये मैंने आपको उधर भी दिखाई थी अभी वेब सर्वर जो मैं बना रहा था। आपने यहाँ से ऐड करवाना है इसको। Inbound rule, inbound rule traffic open रखनी है आपने पोर्ट नंबर 80 के लिए। चलते हैं, एक रूल ऐड करते हैं। Source is any, port range is any, destination is any, service, service में आ जाओ और यहाँ पे आप दे दो एचटीटीपी, ये वाली, और इसकी पोर्ट बाय डिफॉल्ट होती है 80, रहने दो। ये टीसीपी होती है इसके प्रोटोकॉल, ओके। अलाउ एक्शन क्या है, अलाउ, डिनाई ना कर देना। अगर आपने डिनाई ही रखा कोई फायदा नहीं, कुछ नहीं होना। अलाउ, बाद औक़ात आपको इसको जो है वो ब्लॉक भी करना पड़ता है पोर्ट को किसी वजह से, तो आप ब्लॉक यहाँ से अगर रूल लगा भी हो डिनाई कर सकते हैं। लेकिन मुझे फिलहाल इसको क्या करना है, ओपन करना है, अलाउ करना है, ताकि मेरे सर्वर के कंटेंट तक आप लोग एज ए पब्लिक आपको एक्सेस मिल जाए, इसलिए पोर्ट को ओपन करने लगा। समझ आ रही है आपको? अलाउ। प्रायोरिटी इसकी जो है करंट वो रहने दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं। डिस्क्रिप्शन अगर आपने देनी है तो दे दो, ऐड कर दो। ऐड करते ही ये यहाँ पे लिस्ट में आ जाएगा प्रायोरिटी 310 के साथ। ये देखो, ये ऊपर आप सक्सेसफुली आपको क्रिएटेड सिक्योरिटी रूल, प्रायोरिटी यहाँ पे 310 इसके बाद आएगा यहाँ पे, ठीक है। हाई करनी है आप 100 भी कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, एनी। और ये इनबाउंड रूल आपने सेट करना है, आउटबाउंड रूल से कोई ताल्लुक नहीं, अभी अभी कुछ नहीं करना हमने, ना एप्लीकेशन सिक्योरिटी ग्रुप ना लोड बैलेंसिंग का अभी हमें करंटली कोई ऐसा सीन करना है, ठीक है। इनबाउंड रूल, और इनबाउंड रूल में ये देख रहे हो 310 आ गया, 80 टीसीपी एनी एनी टिक हो गया, एवरीथिंग इज ओके। अब जरा आप रिफ्रेश करो, क्या आपको वेबसाइट दिख रही है? थोड़ा टाइम लगता है, हाँ जी रिफ्रेश करो, आ जाएगी, अगर नहीं आ रही ना आ जाएगी। अब एक और काम करो, थोड़ी देर बाद फिर कर लेना। ये देखो एक और काम करते हैं, जरा दोबारा फोकस कीजिएगा। ये तो है आईपी, आईपी तो नहीं होता ना, प्रॉपर एक नेम होता है।
अब नेम को कैसे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, ओवरव्यू में जाना दोबारा, इसी वीएम के अंडर ओवरव्यू में ये आपका यहाँ पे नजर आ रहा है DNS name, IP, virtual network subnet का नाम, और ये डीएनएस नॉट कॉन्फ़िगर्ड, इस पे क्लिक कीजिएगा। इस पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो ये जी वो नाम जो मैं असाइन करने लगा हूं हमारी आज की वेबसाइट की एक्सेस के लिए, कस्टम डोमेन नेम। क्या है जी? कस्टम डोमेन नेम। नाम दे देता हूं इसका आईसीटी डैश डैश ट्रेनिंग्स। क्या दिया जी? आईसीटी डैश ट्रेनिंग्स, आगे क्या है ये name dot region ECUS dot cloud app dot Azure dot com. Very very long name, लेकिन कोई बात नहीं, जरा मैं देखता हूं होता है कि नहीं। एलियस नेम यहां से भी दे सकते हैं, इसको मैं एक और लैब में आपको बताऊं। अभी ये देखो सेव, दोबारा ओवरव्यू में आ गया, ठीक है। सेव करने के बाद ये मैं दे रहा हूं आपको, इसके थ्रू देखिएगा क्या वेबसाइट ओपन हुई। मैं आपको सेंड करता हूं। आईपी रख लो या मैं अभी आपको एक नई चीज दे रहा हूं, इसके थ्रू एक्सेस कीजिएगा। ये azure देता है जी नेम रिजॉल्व करने के लिए विद इट्स आईपी, ठीक है। डीएनएस का मकसद क्या होता है? रिजॉल्व करना आपका नेम इनटू आईपी और आईपी इनटू नेम। जरा क्लिक करके देखिएगा, मैं भी कर रहा हूं, आप भी कीजिएगा। क्या वेबसाइट ओपन हो गई? तो ये ओवरव्यू में आपके पास दोनों ऑप्शंस हैं, चाहे आईपी एड्रेस के थ्रू एक्सेस कर लो, लेकिन हम ऐसा करते नहीं हैं। तो कोई नेम होता है ना, तो मैंने नेम दे दिया, इसके इनिशियल मैंने दे दिए, और इसकी जो हो गई open,
जी सर, एक्सेस हो रही है मेरे पास। Yes sir.
Good. Mister Suhaib try किया? अगर हो गई है मिस्टर मुजम्मिल के पास तो इंशाल्लाह आपके पास भी हो जाएगी, सही है। अच्छा, अब मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ, ये तो एक नेम है जो azure ने दिया है आपको, इनिशियल आपने जरूर दिए आईसीटी ट्रेनिंग्स, लेकिन रिमेनिंग पार्ट अगर आप गौर करो ऐसा होता नहीं है। East U S dot cloud app dot Azure dot com, क्या ये मुनासिब लग रहा है या हम अपना एक डोमेन परचेज कर लें?
cloud का होना चाहिए ना डॉट कॉम लाइक।
हाँ, तो हमारे पास अपना एक डोमेन होना चाहिए। तो उसके लिए आप लोगों को एक्सपीरियंस है ना डोमेन परचेज करने का?
इसे मैंने एक दफ़ा परचेज की थी जब मैं वो था ना दो हज़ार सोलह का परचेज की थी मैंने एक दफ़ा।
सही है, सही है। आप हाँ, अगर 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 आप ज़रूरत समझो तो आप कर लीजिएगा, बड़ी मिनिमल सी अमाउंट के साथ आप इसको कर सकते हो। उसकी मैं आपको जरा थोड़ा सा, अगर आप में से किसी दोस्त को नहीं पता तो ये मैंने एक्शन किया था आपकी क्लास स्टार्ट होने से पहले। क्या किया मैंने, GoDaddy पे गया। GoDaddy की तरह कुछ और भी आपकी वेबसाइट्स हो सकती हैं, तो मैं आमतौर पे क्लासेस,
मैंने परचेज किया था होस्टर डॉट पी के से ना।
जी जी
होस्टर डॉट पी के पाकिस्तानी कोई डोमेन थी उससे मैंने परचेज।
हाँ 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 हाँ, बस ये याद रखिए उसका जो कंट्रोल पैनल होना चाहिए, सी पैनल जो होता है, हाँ, क्योंकि उसके बगैर काम नहीं होना जो मैं करने लगा हूँ।
जी जी हाँ वो था जी जी जी।
सही है, ये देखिएगा, यहाँ पे जाके मैंने डोमेन सर्च किया, मैंने अपने नाम से ही सर्च किया।
जी सर।
लास्ट टाइम ये मेरे पास होता था, फिर एक्सपायर हो गया, एक साल तक मेरे पास रहा। अभी देखते हैं, ये इसकी प्राइस है, ठीक है जी, और डॉट कॉम भी है, पॉपुलर वर्ल्ड वाइड। ये क्या लिखा हुआ है मिस्टर मुजम्मिल, वन रुपी का?
सर इतना सस्ता।
मैं वही देख रहा हूँ, for the first year with three year registration.
First year within three year अच्छा थ्री ईयर
अजीब सी बात है वैसे, चलें कोई बात नहीं, बड़े ही वन, वन रुपी का।
हाँ वाकई एक रुपये का वाली बात।
अच्छा, तो मैंने यहाँ पे ना एक डोमेन ये ये मुझे सही लगा, ठीक है, तो यहाँ से मैंने मैंने वैसे जो लिया ना वो आईसीटी ट्रेनिंग्स डॉट स्टोर के नाम से, तो इस तरह मैंने काट किया उसको, ठीक है, ऐसे।
तो आप में से अगर किसी दोस्त को नहीं पता तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप डोमेन कैसे परचेज करते हैं। तो ये फर्स्ट ईयर के आमतौर पे लो प्राइसेस होते हैं और आफ्टर वन ईयर इसका ऑटो रिन्यूअल को ऑफ कर देना। अगर ऑटो रिन्यूअल इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है, एक साल गुजरने के बाद ना ठीक 26 मई 2024 को आपका अगर ऑटो रिन्यूअल ऑन हुआ तो आपने क्रेडिट कार्ड को आपका 14,303 की आपकी वो पेमेंट वो आपकी ऑटोमेटिकली डिडक्शन हो जाएगी। तो जब ये आप परचेज करो, एक एहतियात करो, इसकी प्रॉपर्टीज में जाके ना ऑटो रिन्यूअल की ऑफ कर दिया करो। मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं और कंटिन्यू करने के बाद जनाब यहाँ से आप अपनी मर्जी का पसंद का, और बाद औक़ात आपकी कंपनी की नीड होती है तो आप उसको फिर जो भी चार्ज करे, जितना भी चार्ज करे तो आप वो परचेज करने पे मजबूर होते हो। बाद औक़ात आपको ऐसा भी आपको नेम चाहिए होता है जो आपकी कंपनी की नीड होती है, ठीक है। ये नीड पे डिपेंड करता है कि क्या कीमत देनी है आपने। अच्छा, साथ में कुछ एडिशनल चीज़ें भी होती हैं, प्रोटेक्शन चाहिए आपको, ईमेल चाहिए या नो थैंक्स करके आगे चले जाओ। यहाँ से कंटिन्यू टू कार्ट कर दो। इस तरह मैंने एक डोमेन परचेज कर लिया। अब मैं आपको वो डोमेन जो मेरे पास है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने इस तरह परचेज वगैरह कर लिया था, ठीक है। यहाँ पे गए, यहाँ से आप अपनी साइन इन करो। ये साइन आउट मैंने नहीं किया हुआ है, मैंने साइन इन किया हुआ है। साइन इन में जाओ और यहाँ पे अपनी प्रोडक्ट्स देखो। मैंने नाम बताया ना आपको, I C T training dot on store, यहाँ ऑनलाइन है, देखते हैं डॉट स्टोर, सॉरी, ये देखो, ये देखिए जी, ये मैंने परचेज किया हुआ है I C T trainings dot on store. लें जनाब, इस पे आपने क्लिक करना है। हो सकता है आपसे एक से ज़्यादा आपने लिए हों, तो मैंने ये मेरे पास डोमेन मैंने परचेज किया था, क्लिक करते हैं आईसीटी ट्रेनिंग्स डॉट स्टोर। लें जी। अच्छा, आगे आपने करना क्या है, आप लोगों ने इसके बाद ये इसकी सेटिंग्स वगैरह मैं आपको दिखाता हूँ। ये डीएनएस नज़र आ रहा है, ये यहाँ से आपने इसकी कॉन्फ़िगर करना है। और अगर आप गौर करो, ऑटो रिन्यूअल देख रहे हो, मैंने ऑफ कर दिया। ये अगर ऑन कर दूंगा, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली मेरी पेमेंट डिडक्शन हो जाएगी। तो ये आपने एहतियात करनी है, खुदा ना खास्ता अगर आप नहीं चाह रहे तो इसको आप ऑफ रखो, ठीक है। अभी मैं ज़रा दोबारा से आपको लेके आता हूँ प्रोडक्ट्स में।
अच्छा, यहाँ पे अब आपने करना क्या है वो बताने लगा हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़। ये देखो, जैसे मैंने स्क्रॉल डाउन किया, ये मेरा डोमेन का नाम है ना, यही तो नाम था मेरा, ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में दे रहा हूँ, बल्कि ये आप अपने पास रख लो, अभी थोड़ी देर में आपको मैं क्लिक करके बताऊंगा कैसे सेटिंग करनी है। सेटिंग मैं अभी आपको करना सिखाने लगा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं चलें ये आपको सेंड कर देता हूँ, ये अपने पास आप रखो। ये मेरी कंपनी का नाम मैंने जो रजिस्टर किया हुआ है, अभी थोड़ी देर में इससे भी आपकी वेबसाइट ओपन होगी, अभी नहीं होगी, जब मैं कॉन्फ़िगर करूंगा उसके बाद। ये देखो, प्रोडक्ट्स में हो, डीएनएस पे क्लिक किया और डीएनएस पे क्लिक करने के बाद आपने रिसोर्स रिकॉर्ड इसका ऐड करना है। ये क्या लिखा हुआ है, DNS record define how your domain behaves like showing your website content and delivering your email. यहाँ पे आपके बेशुमार रिसोर्स रिकॉर्ड होते हैं, टाइप में देख रहे हो, इसे बोलते हैं रिसोर्स रिकॉर्ड। सिंगल ए याद रखना, आपने ये सिंगल ए क्या करता है, रिजॉल्व करता है आपकी वेबसाइट को विद this IP. आपका डोमेन का नाम क्या है, आईसीटी ट्रेनिंग डॉट स्टोर। ये आईपी कहां से देना है, ये आईपी देना है आपने जनाब यहां वाला, ये आईपी दे दो। ये देख रहे हैं आईपी आपको, ये आईपी यहां से कॉपी कर लो और ये आईपी आपने GoDaddy की जो आपका मैनेजर है वेबसाइट, ये वाला डीएनएस मैनेजमेंट वाला, इसमें जाके यहाँ पे आपने पॉपुलेट करना है, इस जगह पे एडिट कर लो, ये एडिट लिखा हुआ है, ये टाइप है रिकॉर्ड्स, ये रिकॉर्ड्स की टाइप है। आईपी अगर आपका वर्जन फोर हो तो ए लेना है, आईपी वर्जन सिक्स हो तो टेट्रा ए लेना है, canonical name, exchange server, TXT आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। टीएक्सटी का भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, इसकी भी लैब आपको करवाऊंगा। जब हम आइडेंटिटीज बनाएंगे ना, आइडेंटिटीज, तो मैं चाह रहा हूँ मुजम्मिल एट दी रेट आगे मेरा जो आपका एक्टिव डायरेक्टरी आपने बनाई होगी उसके साथ आपको कनेक्ट करने के लिए मैं टीएक्सटी रिकॉर्ड उसमें कॉन्फ़िगर करूंगा। फिलहाल आज वेबसाइट के लिए रिजॉल्व करने के लिए IP version four A record type at the rate ऐसे ही रहने देना, कोई टेंशन नहीं। यहाँ पे जाके आपने पेस्ट करना है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आईपी मुझे मिला था, पब्लिक आईपी, और बाकी ऑप्शंस को आप एज सच चेंजेस की जरूरत नहीं है। ये टाइम टू लिव प्रॉपर्टी होती है, हर 600, ये 600 सेकंड तक ये रिजॉल्व करके आपके पास रखेगा, उसके बाद फिर आपको रिफ्रेश करते हुए नया नए सिरे से आपको देना पड़ेगा। फिलहाल मैं इसको आप जस्ट ये आपको आईपी सेव किया, बाकी किसी रिसोर्स रिकॉर्ड को चेंज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने एक रिसोर्स रिकॉर्ड जो ए का है वो आपने दे देना है। अब जरा मुझे बताओ क्या वेबसाइट ओपन हो रही है विद that name? Check कीजिएगा, चेक करके बताइएगा। ये देखो रिजॉल्व हो रहा है। तो आप cloud जो आपको प्रोवाइड करता है नेम उसके थ्रू ओपन करना चाह रहे हो, या आपने अपनी कंपनी नेम के साथ अपने कंटेंट को जो पब्लिश किए हैं आपने सर्वर पे उसके साथ उसको आपने एक्सेस करना है, ये अब आपकी मर्जी है। अच्छा, इसमें एक और चीज, आमतौर पे ये डब्ल्यू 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 के साथ होता है, ठीक है, आमतौर पे डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ होता है। ये देख रहे हो कैनोनिकल नेम उसने ऑटोमेटिकली ये बना दिया, ये चेक करो, ये मैंने तो नहीं दिया, मैंने तो सिर्फ इधर सेट किया था इस जगह पे। यहाँ देखिएगा ये क्या हो गया, W W W dot I C T training dot store के साथ भी आप इसको एक्सेस कर सकते हो। समझ आ रही बात? ये कैनोनिकल नेम है, ये यहाँ से अगर आप चेक करो, ठीक है, देख रहे हो डब्ल्यू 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 यहाँ पे दे दीजिएगा नेम में, और ये आपकी वेबसाइट जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले, दो दिन पहले ये मैंने परचेज की थी। हाँ जी, क्या रिपोर्ट है आपके पास?
जैसे चल रहा है वर्किंग।
ओपन हो गई?
Yes sir.
चल रहा है। ये जैसा मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे इस करके भी देख लेते हैं, और अगर आपको डाउट हो तो आप ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके ये कॉग्निटो में भी ओपन करके देख सकते हो, क्योंकि बाज़ औक़ात ये वैल्यूज जो है ना, आप कहते हो कि सर वो इसकी जो कैशी, इसकी कैशे से उसको मेंटेन कर रहा होता है, तो कॉग्निटो में ओपन करके देख लेते हैं यहाँ पे। हाँ जी, क्या रिपोर्ट है? ओके हो गया?
तो अभी आज आपने क्या लर्न किया? आज आपने ये लर्न किया कि आ, किस तरह हम अपने कंटेंट जो आपने होस्ट किए होते हैं, पब्लिश किए होते हैं सर्वर पे, उसको किस तरह आप डिफरेंट वेज के साथ उसको पब्लिक एक्सेस उसको मिल सकती है। उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो सीखने की थी आज, वो आपका रूल लगाना। रूल आप जब तक कॉन्फ़िगर नहीं करोगे आपको ये एक्सेस नहीं मिलेगा, ठीक है? तो रूल आपको यहाँ पे सेट करना पड़ता है उस वीएम सर्वर के साथ, अदरवाइज आपको उसकी एक्सेस नहीं मिलेगी। ये जी आज की लैब, और इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है और अपना एक अकाउंट आप बना लीजिएगा और उसके ऊपर फिर कम अज़ कम इतना आपने करके देख लीजिएगा, और अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो वीक डेज में आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो, तो आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, जैसे मैं इंशाल्लाह ईजी होऊंगा मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, सही है। और बाकी आज जाने से पहले आखिरी काम वही, अगर आई, आप एक दफ़ा आप मुझे ओके की रिपोर्ट दे दो तो मैं ये resource group को ख़त्म करने लगा हूँ।
ठीक है, श्योर सर।
गुड हो गया?
जी सर।
नहीं जनाब, तो अब आपने ये जब आप भी लैब कर लो तो आपने इसको resource group को, ये resource group आ गया जनाब, और यहाँ से आपने resource group this one आपने इसको ओपन करना है, और ओपन करने के बाद ये देख रहे हो इसमें ये सारी सर्विसेज ये आपके पास अवेलेबल, इसको आपने डिलीट कर देना यहाँ से। ये ज़रूर कर दिया करें ताकि ना हमें फिर इसका कोई चार्ज ना पड़ जाए। यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट करके इसको आपने डिलीट कर देना है। स्पेलिंग सेम होनी चाहिए, अदरवाइज प्रॉब्लम होगी। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक लैब समझ आ गई होगी, ठीक है मिस्टर मुजम्मिल एंड जुहेब।
जी सर।
यस सर, ठीक है, श्योर।
कोई क्वेश्चन, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो, अदरवाइज इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है थर्सडे को। अच्छा, थर्सडे को आपने काम क्या करना है, थर्सडे के लिए मैं आपको पहले से बता दूं, हमने आ, सर्वर एक और लॉन्च करेंगे, लेकिन इस बार वो हम विंडोज के ऊपर काम नहीं करेंगे बल्कि लिनक्स।
नहीं सर, ठीक है।
आप में से दोनों में से किसी की बैकग्राउंड है लिनक्स की?
नहीं सर, नो सर।
कोई नहीं सर।
थोड़ी थोड़ी बहुत, बिल्कुल नहीं,
थोड़ी बहुत इंस्टॉलेशन के हद तक है बस, आगे नहीं है।
ठीक है ठीक है, चलो कोई बात नहीं। उसमें हम एक दिन जो है ना वो वेब सर्वर और उसको कॉन्फ़िगर करने पे और कुछ मजीद एक्सप्लोर करने में, और एक दिन उसकी कमांड्स को मैं आपको जो मेन मेन कमांड्स है ना वो इंशाल्लाह मैं आपको सिखा दूंगा।
जी जी।
ये तकरीबन डेढ़ लेक्चर में ये हो जाएगा सारा, एक से डेढ़ लेक्चर में ना।
ठीक है, श्योर सर।
इसमें लिनक्स की जो पॉपुलर कमांड्स है ना, मैं एक बुक भी आपको साइन कर दूंगा साथ ही, आप उसको भी देख सकते हो।
जी जी।
और अगर हो सका तो मैं वीक डेज में वो बुक आपको सेंड कर दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप में। तो बाकी यह है कि यहाँ तक आप अपना सारी लैब्स करके रखिएगा, इंशाल्लाह फिर अब थर्सडे को मुलाकात।